अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Exercise 20.1 का क्वेश्चन नंबर 7। इस वीडियो में इस पूरे क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन इतना मुश्किल नहीं है। क्या कहा गया है? Show that the roots of quadratic equation given by x minus a x minus b, मतलब कुछ Equation दी हुई जो कि Quadratic Equation बिल्कुल भी नहीं लग रही है, लेकिन कह रहा है कि आप इस Quadratic Equation को साबित करें कि रियल है। अच्छा, रियल प्रूफ करने के लिए तो पहला तरीका तो यह है कि आपका जो डिस्क्रिमिनेंट है ना वो ग्रेटर देन या इक्वल टू जीरो, सही है, एक तरीका तो यही है। लेकिन इन्होंने क्या कहा है आगे, they can not be equal unless a is equal to b is equal to c. इसमें कह रहे हैं कि आप a is equal to b is equal to c ले आए जब आपके रूट जो है इक्वल है, मतलब जीरो लेकर आप इसको बराबर साबित कर दें या फिर आप greater than equal to zero लाके इसे रियल साबित कर दें। अब हमने कौन सा तरीका फॉलो करना है वो तो हम बाद में डिसाइड करेंगे, पहले हम इसे एक Quadratic Equation तो बना दें जो कि अभी बनी भी नहीं है। स्टैंडर्ड फॉर्म बता दूं पहले आपको, a x square plus b x plus c, जिसमें ए आपका not equal to zero, zero के बराबर नहीं होना चाहिए। अच्छा, Equation लिख रही हूँ मैं पहले, एक मिनट, चलें स्टार्ट करते हैं इसे कन्वर्ट करना। एक्स एक्स आपको पता है कि पहले आपको इसको इससे मल्टीप्लाई करना होगा, इससे भी, फिर इस तरह ए की वैल्यू को एक्स से और ए की वैल्यू को बी से और सो ऑन, ऐसे ही करना होगा। X x are x square, x b are minus x b, a x are minus a x, a b are minus minus plus a b. इसी तरह x x are plus x square, x c are minus x c, minus plus minus होता है ना, माइनस प्लस माइनस तो minus x b, minus minus plus तो प्लस बी सी, और x x are plus x square plus x minus a तो माइनस एक्स ए, और minus plus minus minus x c या सी एक्स, जो भी आप लोग लिखना चाहें, प्लस माइनस, सॉरी सी से कर रही थी ना मैं, minus minus plus plus c a. अब इसको एक बार मैं रीचेक कर लूँ कि गलती हो जाएगी ना तो फिर पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा हमारा। वैसे कोशिश करा करें कि अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ही रखें। चलें हम इसे करते हैं। X square x square x square, ये हो जाएगा three x square minus x b और एक्स वाले एक साथ कर लेते हैं बल्कि, और अल्फाबेटिकल ऑर्डर में माइनस बी एक्स कर लेती हूँ उसे मैं, और ये भी एक्स है, माइनस ए एक्स, और ये नहीं है, इसके बाद ये है minus c x alphabetical order में, माइनस बी एक्स, ये भी माइनस बी एक्स अभी सॉल्व होकर के पहले मैं थोड़ी अरेंजमेंट कर ली। ओके, फिर इसी तरह हमारे पास ये बी सी है, ये नहीं लिखेंगे, ये लिख चुकी हूँ मैं पहले, ठीक स्क्वायर कर चुकी हूँ, ये माइनस एक्स ए है, A x, sorry decide हो गया था, माइनस सी एक्स और प्लस ए सी। अच्छा इसको तो अभी लिखना नहीं है ना, ये जो एक्स वाले के साथ लिखती है, अब ये प्लस का ए बी भी लिख दूंगी मैं, यहाँ मैंने प्लस का बी सी छोड़ा था वो भी लिख देती हूँ, और ये प्लस का ए सी भी। ठीक है स्टूडेंट्स, मैंने क्या किया, थ्री एक्स स्क्वायर वाले तो सम और थे को एक साथ करके सम कर दिया, और बाकी एक्स वाली वैल्यूज को मैंने एक साथ लिख दिया, और जिनके पास कुछ भी नहीं था सिर्फ कोएफिशिएंट थे उनको मैंने एक साथ लिख दिया। ये मैंने ज़रा आसान करने के लिए किया है, डायरेक्ट भी कर सकते थे। कैसे डायरेक्ट, माइनस का बी एक्स प्लस का बी एक्स माइनस का टू एक्स हो जाएगा, है ना। तो ऐसा करती हूँ, पहले इसको करती हूँ, माइनस का ए एक्स प्लस का माइनस का ए एक्स माइनस का टू ए एक्स, सही है, माइनस का बी एक्स माइनस का बी एक्स माइनस का टू बी एक्स, और फिर माइनस का सी एक्स और माइनस का सी एक्स माइनस का टू सी एक्स, ओके। और ये वाली वैल्यूज को तो मैं ऐसे ही लिख दूंगी, plus a b plus b c और प्लस सी या ए सी, ओके। अभी भी कंप्लीट Quadratic Equation बनी नहीं है। आपको क्या करना है कि three x square minus two और एक्स को कॉमन ले लेना। अच्छा एक्स को ना वहां साइड में कॉमन लीजिएगा, क्योंकि आपका जो वैल्यू है ना a, a a plus b plus c, ठीक है, a plus b plus c, क्योंकि माइनस कॉमन लिया है तो ये प्लस के ही आएंगे, ये यहाँ रहेंगे, और एक्स जो आपने कॉमन लिया वो यहाँ, वैसे टू एक्स साथ में ही कॉमन लिया, लेकिन वो मैं यहाँ इसलिए रख रही हूँ ताकि हम इसको बी की वैल्यू जो है पुट कर सके। अदरवाइज आप चाहे तो टू एक्स यहाँ ले लें, इसमें कोई मसला नहीं है, सिर्फ समझाने के लिए अलग किया जाता है चीज़ों को, ओके। और जीरो तो यहाँ चल ही रहा है, जीरो मैं यहाँ बना दूँ इज इक्वल टू जीरो, क्योंकि मैंने Equation को इज इक्वल टू यहाँ लिखा है, सही है। इसी तरह अब आपके पास ए की वैल्यू क्या बन गई, जीरो यहाँ जगह नहीं थी ना यहाँ पर, यहाँ पर, तो इसलिए मैंने यहाँ लिख दिया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब ये आपके पास एक Quadratic Equation बन गई, स्क्वायर सिंगल एक्स और ये आपके पास सी की value. A is equal to three आया है यहाँ पर, b is equal to a plus b, sorry two b है, two a plus b plus c, और सी की वैल्यू आपके पास a b plus b c plus c a. इन वैल्यूज को डिस्टिंग्विश करने के लिए ज़रा मैं अंडरलाइन कर दूं और फिर हम ज़रा फॉर्मूले में इसे प्लेस कर देते हैं। चलें भाई, अब इसे करते हैं फॉर्मूले में प्लेस। फॉर्मूला हमारे पास कौन सा है, यही वाला है जिसको मैं ब्लैक पेन से लिखती हूँ, b square minus four a c, okay. अब वैल्यूज को प्लेस करते हैं। बी क्या है हमारे पास, बी है हमारे पास two a plus b plus c और इसका होल स्क्वायर माइनस फोर, ए क्या है हमारे पास थ्री और सी की वैल्यू है a b plus b c plus c, a b plus b c plus c a. अब इसे करते हैं जरा सिंप्लीफाइड करें, ठीक है। सिंप्लीफाइड करके टू टू हो जाएगा फोर, और आपको पता है, अच्छा ये टू जो है ये माइनस का है, यहाँ माइनस था तो मैं कहाँ दिखाऊं, ऐसे करती हूँ इसको माइनस बना देती हूँ और इसको इज इक्वल टू कर देती हूँ, सही। तो ये माइनस का है लेकिन माइनस का स्क्वायर से कैंसिल होकर प्लस ही हो जाता है। और इस पर अभी मैं इस तरह फॉर्मूला नहीं लगा रही, पहले मैं यूं स्क्वायर लगा रही हूँ।
और ये फोर थ्री हो जाएगा ट्वेल्व और ये ए बी और B C plus C A. अभी ना मैं मल्टीप्लाई नहीं करवा रही हूँ, क्यों नहीं मल्टीप्लाई करवा रही हूँ, इसका ना एग्जाम को समझ में आ जाएगा। वैसे आप लोग इसको मल्टीप्लाई करके भी सॉल्व करेंगे दूसरे तरीके से तो भी सही ही आंसर आएगा। मतलब कैसे मल्टीप्लाई करके twelve A B twelve B C plus twelve C A करके करेंगे तो भी आंसर आएगा आपका, लेकिन अभी मैंने क्यों नहीं किया ये आपको आगे समझ में आ जाएगा। मैं ना इस पर फॉर्मूला अप्लाई करने से पहले ना फोर और ट्वेल्व को ले रही हूँ कॉमन। फोर और ट्वेल्व को क्या ले रही हूँ कॉमन, ये फोर कॉमन आया ना, तो यहाँ पर बचा A plus B plus C का होल स्क्वायर और यहाँ पर फोर थ्री ज़ा twelve A B plus B C plus C A. ठीक है स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स अब हम लगा देते हैं इस पर फॉर्मूला। इस पर लग रहा है ना फॉर्मूला, क्या लगेगा, A square plus B square plus C square, ये वाला फॉर्मूला लगेगा। तो मैंने पिछली वीडियो में लगाया, आप देख लीजिएगा कौन सा होता है A plus B plus C के होल स्क्वायर का फॉर्मूला, और होता है फिर होता है plus two A B plus two B C plus two C A. उस plus two A B plus two B C plus two C A में से मैं टू कॉमन ले रही हूँ, तो क्या आएगा two A B plus two C A ना, टू कॉमन ले रही हूँ, बी सी और सी ए, और ये माइनस का three A B plus B C plus C A तो है ही। आपको समझ में आ गया होगा मैंने उस फॉर्मूले से टू कॉमन क्यों लिया। देखिए ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू बिल्कुल अलाइक है, तो उसमें हम ऐड सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, अलजेब्रा का रूल फॉलो हो रहा है। इस वैल्यू को आप समझे कि एक्स सपोज कर लें या कुछ भी सपोज कर लें, एक्स है तो टू एक्स में से थ्री एक्स जो है माइनस प्लस हो सकते हैं। ओके, अब क्या करेंगे, ये A square plus B square plus C square तो ऐसे ही रहेगा, प्लस माइनस माइनस, तो तीन में से दो गए तो एक बचेगा, तो माइनस का ए बी माइनस का बी सी और माइनस का सी ए। ये मैंने एक स्टेप कम किया है, होगा ये कि माइनस का वन बचेगा, माइनस का वन जो है वो इन सब तीनों वैल्यू से क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। सही है स्टूडेंट्स, और यहाँ पे वो ब्रैकेट क्लोज। अब यहाँ तक ये पॉजिटिव है या रियल है साबित नहीं हो पा रहा, तो हमें यह करना पड़ेगा, परफेक्ट स्क्वायर बनाने की कोशिश करनी होगी। फोर है ना, इसको टू और टू में स्प्लिट कर दें, टू और टू में। ये जो टू है ये इन सबसे हो जाएगा मल्टीप्लाई, तो एक स्टेप में यहाँ पर और कम कर रही हूँ, करूँ कि नहीं करूँ, नहीं करती, इसको पूरा मैं ऐसे ही कॉपी कर लेती हूँ, उसे टू और टू में स्प्लिट करने के बाद। क्यों स्प्लिट किया भाई, फॉर्मूला बंद करने के लिए two A B two B C two C A चाहिए ना, यहाँ तो हो ही नहीं रहा है, अब मजबूरन हमें इसको भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, लेकिन कोई बात नहीं। सही स्टूडेंट्स, अब क्या करेंगे, इस टू को कर लेंगे सबसे मल्टीप्लाई, एक टू रखेंगे बाहर, बाकी सब टू को मल्टीप्लाई कर देंगे। Two square plus two B square plus two C square minus two A B minus two B C और माइनस टू सी ए। यहाँ पर हमारे यहाँ तक जो है वैल्यूज आ चुकी हैं।
चले अगला स्टेप हमारे पास क्या होगा, अगला स्टेप ये होगा, ये टू तो बाहर है ही, इस टू को हम कर देंगे स्प्लिट दो एक ए स्क्वायर में। अच्छा मैंने दो ए स्क्वायर बनेंगे, मैं एक ए स्क्वायर यहाँ रख रही हूँ और एक वैल्यू ये जो है ना माइनस टू ए बी ये यहाँ रख रही हूँ। अब मैंने माइनस टू ए बी यहाँ रखा ना, तो मुझे यहाँ से जो बी स्क्वायर निकलेगा ना, ये बल्कि ऐसा करें पहले मैं स्प्लिट करके दिखाती हूँ, a square plus a square, इसी तरह b square plus b square, इस दो को मैं अलग अलग करके लिख रही हूँ। इसी तरह plus c square plus c square, और ये माइनस टू ए बी और माइनस टू बी सी और माइनस टू सी ए ऐसे ही रहेंगे। अब पता है आपको ना ज्यादातर ना इस तरह के फॉर्मूलाज बनाने में लिख देती हूँ, ए माइनस बी का whole square, a square minus two a b और प्लस बी स्क्वायर। मैंने माइनस क्यों लिखा, क्योंकि देखिए इनके साथ माइनस है तो फॉर्मूला तो माइनस का ही क्लोज होगा। अब क्या करेंगे हम, ये टू तो ऐसे ही है, ये ए स्क्वायर और यहाँ पे एक बी स्क्वायर ले लेती हूँ। अब देखते हो कोई ए बी वाली वैल्यू है, हाँ ये रही, इसको मैं ले लेती हूँ सेंटर में ताकि एक फॉर्मूला बंद हो जाए हमारा। अब एक ए स्क्वायर बचा हुआ है वो ले लेती हूँ, और बी स्क्वायर भी है लेकिन ए बी वाली वैल्यू नहीं है हमारे पास, तो ए स्क्वायर के साथ मैं ले लेती हूँ सी स्क्वायर। क्या ले रही हूँ मैं, क्योंकि माइनस टू ए सी वाली वैल्यू हमारे पास है। अब एक दो ए स्क्वायर यूज हो चुके हैं, एक बी स्क्वायर एक सी स्क्वायर बचा है, तो इसका मतलब बी स्क्वायर और सी स्क्वायर लेकर यहाँ पर माइनस टू बी सी वाली वैल्यू को जो है मैं ले लेती हूँ। ठीक है, इस तरह सब वैल्यूज को मैंने अरेंज कर लिया ताकि फॉर्मूले में जो है वो बंद हो सके। समझ में आया होगा उम्मीद है मुझे, एक बार दोबारा सुन लीजिएगा तो और से समझ में आ जाएगा। अब ये फॉर्मूला बंद हो रहा है आपका ए माइनस बी का होल स्क्वायर, है ना, ये बंद हो रहा है ए माइनस सी का होल स्क्वायर, और ये फॉर्मूला आपका क्लोज हो रहा है बी माइनस सी का होल स्क्वायर। ओके, अब स्टूडेंट्स हम ये बात तो पढ़ चुके हैं कि अगर कोई चीज परफेक्ट स्क्वायर होती है, जैसे कि ये ए माइनस बी का परफेक्ट स्क्वायर है, तो ये ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होता है। या तो इसका आंसर जीरो होगा या फिर जीरो से बड़ा होगा, जीरो से कम नहीं होगा, क्योंकि स्क्वायर में हर नेगेटिव साइन कैंसिल होकर पॉजिटिव हो जाता है, ये बात भी कह सकते हैं। तो पॉजिटिव हो गया तो वो जीरो से बड़ा हो गया, और क्या पता इनका जो माइनस करें या प्लस माइनस करें बल्कि, तो क्या है जीरो आए, तो जीरो का स्क्वायर तो होता है जीरो है। तो इसका मतलब तमाम जो परफेक्ट स्क्वायर होते हैं वो ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होते हैं, है ना। जब perfect square greater than equal to zero है तो इनको जब मैं सम करूंगी, फॉर एग्जाम्पल यहाँ जीरो आया है, यहाँ वन आया है, यहाँ पर टू आया है, जो भी है, zero plus one two three आएगा। जब थ्री को मल्टीप्लाई करोगे टू से तो वो भी ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो ही आएगा। या सपोज करें सबका सम जो है हमारे पास आया जीरो, क्या आया है जीरो। अब जब जीरो को मल्टीप्लाई करोगे टू से तो वो जीरो आ जाएगा। तो मतलब या तो हमारे पास आंसर जीरो आए या जीरो से बड़ा आए तो वो रूट्स जो होते हैं वो रियल होते हैं। ठीक है, तो हमारे पास आंसर आ गया roots are real, roots are real. Okay students, बात समझ में आप लोग को आ गई होगी। roots real क्यों आए हैं? क्योंकि हमारा जो डिस्क्रिमिनेंट है वो ग्रेटर देन या इक्वल टू 0 आया है, क्योंकि वो परफेक्ट स्क्वायर के बराबर है। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पर हो गया हमारा क्वेश्चन कवर। एक्सरसाइज भी जो है हमारी 20.1 पूरी मुकम्मल हो गई है। इंशाल्लाह हम बहुत जल्द नेक्स्ट एक्सरसाइज को स्टार्ट करेंगे। फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स के और केमिस्ट्री के न्यूमेरिकल्स के लेक्चर जो है वो चैनल पर मौजूद है, आप लोग वहाँ से इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। अभी टाइम बहुत कम मिलने की वजह से मैं फिजिक्स और केमिस्ट्री के लेक्चर्स जो है कॉन्सेप्ट उन पर जो है वीडियो नहीं बना पा रही हूँ, और बच्चों ने ज़्यादातर कहा भी ये था कि आप न्यूमेरिकल्स हमें जो है वीडियो बनाकर दें, तो मैंने न्यूमेरिकल्स की वीडियोस जो है वो अपलोड कर दी है, आप वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़ स्टूडेंट्स।